हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है। एक कंप्लीट स्क्वायर शेप इनकी हथेली बनाती हुई यो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे फिंगर्स काफ़ी थिक हैं। सभी फिंगर्स के ऊपर काफ़ी सारी सीधी खड़ी रेखाएं बिल्कुल क्लियरली नजर आ रही हैं। कुछ इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएं जो आप देख पाएंगे इनकी सभी फिंगर्स के लोअर फैलेंजेस के ऊपर मौजूद हैं। ऐसी रेखाओं का होना काफ़ी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव बहुत ही मिलनसार स्वभाव का रहता है, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर ऐसे नेटिव की देखी जा सकती है। अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी शनि फिंगर काफ़ी अच्छी लेंथ में है। शनि फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति हार्डवर्किंग होने के साथ साथ अनुशासन प्रिय भी होते हैं और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे व्यक्ति कामयाब हो जाते हैं। अगर हम देखें इनकी इंडेक्स फिंगर यानी गुरु की फिंगर को, आप यहाँ पर देखेंगे यह फिंगर काफ़ी थिक है। यहाँ से आप देख सकते हैं थिकनेस और काफ़ी अच्छी लंबाई में है, जिस वजह से ऐसे नेटिव काफ़ी स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। काफ़ी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज भी ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं जिनकी यह फिंगर अच्छी लंबाई में हो। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो सूर्य फिंगर है यह फिंगर लेंथ में इनकी इस फिंगर से यानी इनकी सूर्य की फिंगर से भी ज़्यादा लंबी नजर आ रही है। यह फिंगर अगर अधिक लंबी हो तो नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज काफ़ी स्ट्रांग रहती हैं। साथ ही साथ थोड़ी सी ईगो भी ऐसे व्यक्ति के भीतर रह सकती है। ओवरऑल काफ़ी अच्छी थिकनेस में ये दोनों फिंगर्स। अगर हम सूर्य फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे मीडियम लेंथ में यह फिंगर नजर आ रही है, लेकिन एक अच्छा सोशल सर्कल ऐसी फिंगर व्यक्ति को देती है। साथ ही साथ काफी अच्छी क्रिएटिव और आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी ऐसे नेटिव के भीतर रहती हैं।
अगर हम देखें इनकी मरकरी फिंगर को तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो मरकरी फिंगर है अच्छी लंबाई में है और सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक यह फिंगर पहुँचती हुई नजर आ रही है। आप यहाँ से देखेंगे यह फिंगर लेंथ में लगभग इस एरिया तक पहुँचती हुई जो सूर्य फिंगर का टॉप फैलेंज है, यहाँ तक पहुँचना इस फिंगर का इंडिकेट करता है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी बेहतर होंगे। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग रहता है। ऐसा नेटिव अपने कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से ही जीवन में काफी अच्छी तरक्की पा लेता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को। उससे पहले आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर फिंगर्स के बीच में आपको हल्के गैप्स भी नजर आएंगे। इस तरह के गैप्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति आगे बढ़कर रिस्पॉन्सिबिलिटीज उठाने वाले होते हैं और थोड़े से जिद्दी स्वभाव के भी होते हैं और जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव इनकी फिंगर्स के बीच में बनने वाले हल्के गैप्स यहाँ पर दर्शाते हुए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई, जिसमें आप देख सकते हैं इनका जो बृहस्पति माउंट है, शनि माउंट है और सूर्य माउंट है, तीनों हाई सेट हैं। यहां से इनका मरकरी हल्का सा लो सेट होता हुआ, जिसकी वजह से थोड़ी शाई नेचर रह सकती है, लेकिन ओवरऑल मरकरी बिल्कुल भी यहाँ पर वीक नहीं है। अगर आप इस एरिया को देखोगे तो यह उठा हुआ उभरा हुआ एरिया मरकरी माउंट का यहाँ पे नजर आ रहा है, जिस वजह से नेटिव के काफी स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स रहते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको कुछ खड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी। ऐसी खड़ी रेखाएं अगर बुध पर्वत के ऊपर मौजूद होती हैं तो ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी हीलिंग क्वालिटीज रहती हैं। ऐसे नेटिव दूसरों की मदद करने वाले होते हैं। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत इनके भीतर रहती है। मरकरी रेखाओं का यहाँ पर होना और यहाँ पर एक सीधी रेखा इस तरह की मौजूद होना नेटिव के अच्छे बिजनेस एक्यूमेन की तरफ भी इशारा करती है। अगर हम बात करें इनके सूर्य पर्वत की, आप देख सकते हैं यह जो एरिया है आपको हल्का सा अंदर की तरफ दबता हुआ इस सेंटर एरिया से नजर आएगा। इस माउंट का दबना नेटिव के जीवन में यश की कमी लाता है। अगर यह माउंट दब रहा हो तो ऐसा नेटिव दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, बदले में किसी तरह का रिवार्ड एप्रिसिएशन नहीं मिल पाती, जिसको हम यश की कमी कहते हैं। लेकिन यहाँ पर इनके हाथ में सूर्य रेखा मौजूद है। आप देख सकते हैं इस एरिया से आपको एक रेखा नजर आएगी जो बिल्कुल सीधा यहाँ तक पहुंचती हुई। कुछ और रेखाएं साथ में होना यहाँ पर मल्टीटास्किंग नेचर को इंडिकेट करती हैं। यहाँ पर सीधी सूर्य रेखा अगर हार्ट लाइन के ऊपर ही मौजूद हो तो ऐसे नेटिव लेटर एज में चलकर काफी अच्छा नेम एंड फेम पाने में, काफी अच्छी रिकॉग्निशन पाने में कामयाब रहते हैं। लेकिन अगर यही रेखा लंबी हो, जैसे किसी व्यक्ति का हाथ में ऐसी लंबी सूर्य रेखा हो, तो ऐसा व्यक्ति छोटी एज से ही फेमस होने लगता है। लेकिन यहाँ पर इनके हाथ में यह रेखा इनकी हार्ट लाइन के बिल्कुल ऊपर मौजूद हो है, जिसकी वजह से इनकी जो रिकॉग्निशन है वो सिक्सटीज की एज के बाद बनने की संभावनाएं रहेंगी। अगर हम देखें इनके शनि पर्वत को, तो आप यहां पर देखेंगे सूर्य पर्वत की भांति यह माउंट भी दबता हुआ नजर आ रहा है। अगर शनि पर्वत दब रहा हो तो नेटिव को जीवन में काफी मेहनत करनी पड़ती है, संघर्ष थोड़ा अधिक रहता है। लेकिन अच्छी बात क्या है इनके हाथ में कि एक शनि रेखा, जिसको हम भाग्य रेखा भी कहते हैं, वो मौजूद है और यह रेखा इनके हाथ में बीच में थोड़ी सी कमजोर हो रही है, लेकिन फिर भी शनि पर्वत तक कंप्लीटली पहुंचती हुई नजर आ रही है। आप देख सकते हैं यहां से शुरू होती है इनके हाथ में शनि रेखा कुछ इस तरह से, यहां आकर थोड़ी सी वीक होती हुई, लेकिन आगे फिर से यह कंटिन्यू होकर कुछ इस तरह से शनि पर्वत तक पहुंचती हुई, जो एक बहुत ही अच्छी रेखा के रूप में इसको देखा जा सकता है। लेकिन थर्टीज के आसपास की एज में थोड़ा संघर्ष अधिक रहेगा, क्योंकि यहाँ पर इस रेखा में थोड़ी वीकनेस नजर आ रही है। लेकिन 38 की एज के बाद बहुत अच्छी तरक्की यह अपने जीवन में देख पाएंगे। अगर हम बात करें इनके गुरु पर्वत की, तो आप यहां पर देखेंगे गुरु पर्वत का एरिया काफी उठा हुआ है। बृहस्पति माउंट अगर उभरा हुआ हो तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही नॉलेजेबल होते हैं। यह एरिया, इतना एरिया जो बृहस्पति का है, यह व्यक्ति को विजडम देता है। इस तरह का उभरा हुआ बृहस्पति होना नेटिव को स्पिरिचुअल माइंडेड भी बनाता है। यहाँ पर एक हल्का स्क्वायर का साइन बनता हुआ नजर आ रहा है, जो नेटिव की मैरिड लाइफ को प्रोटेक्ट करता है। भले ही कुछ दिक्कतें इनिशियली मैरिड लाइफ में आ सकती हैं, लेकिन ऐसा स्क्वायर होने से प्रोटेक्शन रहती है। और साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक रेखा नजर आएगी कुछ इस तरह से, जो उनकी जीवन रेखा से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। ऐसी रेखा को हम प्रोग्रेस की लाइन कहते हैं। जिन लोगों के हाथ में ऐसी रेखा मौजूद होती है, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब हो जाते हैं। बात करते हैं इनकी हार्ट लाइन की, तो आप यहां पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से सीधा आगे बढ़कर बाय फोर्क होती हुई नजर आ रही है। कुछ इस तरह का फोर्क इस एरिया में आप देख पाएंगे और यह रेखा इस तरह से, इस तरह का फोर्क बनना जिसको हम विष्णु चिन्ह कहते हैं, काफी अच्छा संकेत माना जाता है। और जिन लोगों की हथेली पर इस तरह का बाय फोर्क बनता है हार्ट लाइन के अंत में, ऐसे व्यक्ति काफी अच्छी किस्मत वाले होते हैं। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति ईमानदारी से काम करता है तभी ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में अच्छी तरक्की पा लेता है। लेकिन इसके विपरीत अगर ऐसा नेटिव जिसके हाथ में यह चिन्ह हो गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करे, तब जीवन में बड़ी दिक्कतें और आ सकती है और प्रोग्रेस रुक सकती है। और अगर हम देखें इनकी हार्ट लाइन को, तो यहाँ पर थोड़ी सी ओवरलैपिंग आपको इस एरिया में नजर आएगी हार्ट लाइन में, और ओवरऑल हार्ट की लाइन काफ़ी स्ट्रेट है, एक प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी इनकी रहेगी। इस तरह की ओवरलैपिंग का इस एरिया में होना नेटिव की 55 के आसपास की एज में थोड़ी दिक्कतों को इंडिकेट करता है। ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कतें या हार्ट से संबंधित कुछ दिक्कतें इस एज में आने की संभावना रह सकती है। अगर हम देखें इनकी लाइन ऑफ माइंड को, तो एक अच्छी और लंबी मस्तिष्क रेखा इनके हाथ में है। काफ़ी अच्छा गैप यहाँ पर इनकी इन दोनों रेखाओं के बीच में, जीवन रेखा, यह जो है जीवन रेखा है और यह जो रेखा है माइंड की लाइन है। आप देखेंगे इन दोनों के बीच में एक काफ़ी अच्छा गैप आपको नजर आ रहा होगा। इस तरह का गैप अगर इन दोनों रेखाओं के बीच में मौजूद है, होता हो तो ऐसा व्यक्ति काफ़ी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होता है। थोड़ी जिद्दी पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की होती है, लेकिन ऐसे व्यक्ति छोटी एज से ही अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेना शुरू कर देते हैं। और ऐसा व्यक्ति काफ़ी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होकर किसी के दबाव में रहकर काम नहीं कर पाता। ऐसे व्यक्ति अपना खुद का इनकम जनरेट करना पसंद करते हैं और लाइफ में इंडिपेंडेंट रहकर जीना पसंद करते हैं। ओवरऑल माइंड की लाइन काफ़ी अच्छी है, जो इन्हें काफ़ी अच्छी मेमोरी देगी। लाइफ में इस तरह की माइंड लाइन का होना नेटिव को काफ़ी प्रैक्टिकल माइंडेड भी बनाता है। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे यह इनकी जीवन रेखा है, लेकिन यह रेखा अंत में आकर कुछ आइलैंड जैसी शेप बनाती हुई भी आपको नजर आएगी। कुछ इस तरह की जीवन रेखा का होना इंडिकेट करता है कि सिक्सटीज की एज में चलकर थोड़ी हेल्थ वीक रह सकती है, क्योंकि यहाँ पर जब भी यह कोई भी रेखा आइलैंड की शेप इस तरह की शेप बनाए तो वहां पर कुछ वीकनेस को दर्शाती है। लेकिन एज जो है इनकी 75 के आसपास रहने की संभावनाएं रहेंगी। ओवरऑल कोई मेजर इशू यहाँ पर नजर नहीं आ रहा। अगर हम देखें इनके वीनस यानी शुक्र पर्वत को, तो यह एरिया काफी उठा हुआ है, जिस वजह से नेटिव थोड़े खर्चीले स्वभाव का हो सकता है। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर आपको कुछ ऐसी आड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को रिलेशनशिप्स में कई बार दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और ऐसी रेखाएं नेटिव को मैरिड लाइफ में भी कुछ इंस्टेबिलिटी दे सकती हैं। इन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाएं होने से परिवार की तरफ से कुछ ना कुछ चिंताएं नेटिव को परेशानी देती हैं। अगर हम इनकी चंद्र पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे चंद्र पर्वत का एरिया काफी अच्छा नजर आ रहा है। काफी सारी अपवर्ड जाने वाली रेखाएं इनके मून माउंट के ऊपर नजर आ रही हैं। कुछ इस तरह की रेखाएं आप देख सकते हैं।
ऐसी रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की लाइफ में ट्रैवल काफ़ी अधिक रहेगा। ऐसे व्यक्ति शॉर्ट डिस्टेंस और लॉन्ग डिस्टेंस दोनों तरह की ट्रैवलिंग जीवन में काफ़ी अधिक करते हैं और जब खास तौर पर इस तरह से भाग्य रेखा भी इसी एरिया से उठकर ऊपर की तरफ जाए तो विदेश यात्रा के चांसेस भी ऐसे व्यक्ति के जीवन में ज़रूर आते हैं। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।